Question number eight, what are the school discipline steps? School discipline के क्या स्टेप्स हैं? चार स्टेप्स हैं। फर्स्ट ऑफेंस मीन्स पहला अपराध, दूसरा, तीसरा और चौथा ऑफेंस। ऑफेंस मीन्स अपराध। वर्बल वार्निंग, टीचर जो है मौखिक चेतावनी देती है बच्चों को। Teacher will document the offence and disciplinary action. Teacher ने देखा कि कोई अपराध हुआ है और फिर उसका एक जो है दस्तावेज तैयार कर उसका मतलब कार्रवाई करती है बच्चों पे, जस्ट वर्बली। सेकेंड ऑफेंस क्या होगा? कॉल होम, घर पर फोन करना बच्चों के। Teacher will contact the parents by telephone और document the offence and disciplinary action. Teacher जो है घर पे कॉल करके जो है बच्चों की जो कंप्लेंट है वो बताएगी, एक ही एक्शन ले सकती है। थर्ड ऑफेंस क्या होगा? Teacher will document the offence in writing and schedule a conference with the student and parent. तीसरा अपराध में क्या हो सकता है कि टीचर जो है जब बच्चा तीसरा अपराध करेगा तब टीचर क्या करेगी, टीचर पेरेंट को बुलाएगी और बच्चों के साथ बैठ के मीटिंग करेगी और उसमें उनको बताएगी कि क्या प्रॉब्लम है। वहाँ टीचर, पेरेंट और स्टूडेंट की कॉन्फ्रेंस इकट्ठी होगी। अगर फिर भी बच्चा कोई ऑफेंस करता है, फोर्थ ऑफेंस में it become necessary for teacher to refer the student to principal, कि अब जो है वो टीचर से जो है अब टीचर को प्रिंसिपल के पास जाना ही होगा, जहाँ पर वो जो भी स्टूडेंट है उसकी रिटर्न में रिपोर्ट देंगी और फिर जो भी एक्शन होगा वो प्रिंसिपल टीचर जो भी होंगी वो लेंगी। ठीक है, सो ये ऑफेंसेस हैं। अगर बच्चे किस तरह की जो शरारतें या अपराध करते हैं तो उनको किस टाइप की वार्निंग्स दी जानी चाहिए। ओके, सो बहुत ईजी है, आप इसे करोगे। After that we will do next question. Thank you class.